हेलो दोस्तों, welcome to my new blog. कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स, उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आज बाकड़ा की सब्ज़ी बनाऊँगी और मैं उसके लिए आ गई हूँ मसाले लेने खेत में। तो धनिया पत्ती और लहसुन पत्ती मैं ले ली हूँ। तो अब मैं चलती हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे धनिया के खेत में आ गई हूँ और मैं पत्तियों को तोड़ लेती हूँ। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है धनिया की पत्ती से और देसी धनिया है। और फिर हम
तो फ्रेंड्स, मेरी बेटी की थोड़ी सी तबीयत कम सही है तो उसको डॉक्टर हरा साग बताए हैं। तो मैं थोड़ी सी उसके लिए पालक ले ली हूँ और थोड़ी सी जो है मेथी और बथुआ भी है, देखो।
तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ खेत में। इधर है बहुत सारी धनिया लगी हुई है, ये पत्ते वाली धनिया है और मैं जो दिखाई थी वो देसी धनिया थी, वो ज़्यादा अच्छी होती है। इधर है मेरे पास सब्जियाँ, बाकड़ा है और आलू है और टमाटर है। मैं इन सब चीज़ों को कट कर लूँगी। और इधर मेरे पास कुछ मसाले हैं जो कि खेत के मसाले हैं। हरी धनिया है और अदरक है और लहसुन की पत्ती है और हरी मिर्च है। इन सब मसालों को हम सिलबट्टे पे पीस लेंगे फ्रेंड्स। इधर मेरे चावल भी हो रहा है, मैं रात का खाना बना रही हूँ तो मैंने सोचा क्यों ना बाकड़ा की सब्ज़ी की रेसिपी मैं बनाऊँ आप लोगों के लिए। तो मैंने यहाँ पे सिलबट्टे पे सारा मसाला रख दी हूँ, ये देखिए, और मैं इसको पीस लूँगी अब। सिलबट्टे पे पीसे हुए मसाले से सब्ज़ी बहुत ही बेहतरीन बनती है फ्रेंड्स, आप लोग भी ट्राई करना। इधर मैं सब्जियों को कट कर ली हूँ, टमाटर, आलू <coughs> इधर मैं मसाले भी पीस ली हूँ। इधर है मेरे पास मसाला और तड़का, मेथी और जीरा। इधर है कढ़ाई में तेल गरम हो गया है, इसमें आलूओं को फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, तो मैं इसमें ऐड कर दी हूँ तेल में आलूओं को। अब मैं इसको फ्राई करके निकाल ली हूँ, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, अब मैं डालूँगी इसमें तड़का। तेल में तेल गरम हो गया है, मेथी दाना और जीरा का तड़का। तो हम इसको ब्राउन होने तक जो है वेट करेंगे। अभी ब्राउन नहीं हुआ है, अभी इसका कच्चापन निकल जाएगा, ब्राउन हो जाएगा। तो ब्राउन हो गया। अब मैं इसमें मसालों को ऐड कर दूँगी जो मैं पीसी थी और जो मैं दिखाई थी, और इसमें मैं डाल दी हूँ हल्दी। ये देखिए आप लोग, मैं मसालों को अच्छे से भून लूँगी। मसाला अच्छे से भुन गया है, तेल भी नीचे से छोड़ने लगा है। मैं इसमें टमाटर ऐड कर दी हूँ और हल्का सा नमक डाल दूँगी ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए जल्दी। ये देखिए आप लोग, तो हम इसको ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, एक मिनट के लिए, इतनी देर में ये गल जाएगा। तो फ्रेंड्स टमाटर गल गया है, अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकड़ा। ये देखिए मैं ऐड कर दी हूँ, इसको भी अच्छे से चलाएँगे और अपने अपने तरीके से सब बनाते हैं। मैं भी अपना देसी तरी, देसी तरीका आपको बताई हूँ तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। तो मैं इसको चला रही हूँ अभी और इसके बाद थोड़ी देर के लिए मैं ढक दूँगी कुछ सेकंड के लिए। ये देखिए, अच्छे से मिला लूँ मसाला और टमाटर और बाकड़ा। ये देखिए फ्रेंड्स, आप लोग भी। तो अब मैं इसमें आलूओं को भी ऐड कर दी हूँ और आलूओं को भी चला लेती हूँ। आलू, बाकड़ा और मसाले सारी चीज़ों को मिक्स कर लूँगी खूब अच्छे से और जो है इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक देंगे ताकि और अच्छे से हो जाए थोड़ा थोड़ा नीचे चिपकने लगेगा। जब हम इसमें पानी ऐड करेंगे तो मैं अब इसको ढक देती हूँ। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, कुछ सेकंड हो गए हैं और मैं इसको चेक करती हूँ अच्छे से हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, हो गया है अच्छे से। अब मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। ये देखिए, चिपकने लगा है नीचे से, अच्छे से हो गया है। तो हम इसमें पानियों को ऐड करेंगे। ना तो ज़्यादा पतला करेंगे, ना ही जो ज़्यादा गाढ़ा। अब इसमें मैं जो है नमक डाल दी हूँ और जो मैं मसाले दिखाई थी, गरम मसाले, उसको मैं ऐड कर देती हूँ। फिर हम इसको ढक देंगे, पकने पकने तक इंतज़ार करेंगे। ये देखिए तो मैं ढक दी हूँ अब इसको। तो फ्रेंड्स, सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। तो आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करना। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.